Again question number second का सेकेंड पार्ट है, 5 years ago Noori was thrice as old as Sonu. Noori क्या थी? 5 साल पहले नूरी सोनू की उम्र की 3 गुना थी, ठीक है। 10 इयर्स लेटर, 10 साल बाद क्या हुआ? 10 साल बाद नूरी will be, नूरी क्या होगी? Twice as old as Sonu. Sonu जितनी भी उम्र का होगा उसकी क्या होगी? 2 गुनी होगी। How old are Noori and Sonu. तो हमको क्या करना है, नूरी और सोनू की एक्चुअल एज एज्यूम बतानी है, ठीक है। जब इस तरह के क्वेश्चन होते हैं हम प्रेजेंट एज को एज्यूम कर लेते हैं, वर्तमान उम्र हम मान लेते हैं, प्रेजेंट एज मान लेंगे सोनू और नूरी की। क्वेश्चन फिर से समझ लेते हैं। 5 साल पहले नूरी की जो उम्र थी वो कितनी थी? सोनू की उस 5 साल पहले उम्र की 3 गुना थी। अगर सोनू उस टाइम 5 ईयर का था, आज से 5 साल पहले, तो उसकी उम्र कितनी होगी? 3 टाइम्स, यानी 15 ईयर्स। ऐसे आज से 10 साल बाद, अभी के, अभी से 5 साल पहले, ऐसे अभी से 10 साल बाद, तो 10 साल बाद क्या होगा? नूरी की उम्र सोनू की उम्र की 2 गुनी होगी। तो इसका मतलब मुझे जो रेफरेंस पॉइंट है वो क्या है मेरा, अभी का प्रेजेंट जो एज है वो मेरा रेफरेंस पॉइंट है, तो मैं इसी को क्या करूंगा, एज्यूम करूंगा। Let the present age of, let the present age of Noori equal to x. मैं मान लेता हूं कि जो प्रेजेंट एज है नूरी की वो कितनी है, एक्स ईयर्स। ऐसे ही प्रेजेंट एज ऑफ सोनू इसे मान लिया जाता है वाई। तो एक की उम्र एक्स ईयर्स है, एक की वाई ईयर्स, अभी की वर्तमान उम्र प्रेजेंट एज नूरी की है एक्स ईयर्स और प्रेजेंट एज सोनू की है वाई ईयर्स। अगर अभी इनकी उम्र एक्स और वाई है तो आज से 5 साल पहले कितनी रही होगी? 5 ईयर्स पहले एको 5 साल पहले इनकी उम्र क्या होगी? कम होगी, क्योंकि अगर अभी मैं 10 साल का हूं, अगर अभी आप कोई भी बच्चा 10 साल का है तो 5 साल पहले वो 5 का रहा होगा। क्या किया मैंने, प्रेजेंट एज में से जितने साल पहले की बात कर रहा है उसको मैं क्या कर दूंगा, माइनस कर दूंगा, मेरी एज क्या होगी, कम होगी, किसी की भी एज कम होगी। तो अगर नूरी की एज एक्स ईयर्स है अभी, तो आज से 5 साल पहले कितनी होगी, 5 साल कम करने पड़ेंगे। ऐसे ही सोनू की उम्र में से भी क्या करना पड़ेगा मुझे, 5 साल कम करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूंगा, minus five minus five, five years ago, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 5 years ago क्या होगा? नूरी की एज कितनी होगी? Noori age is equal to पाँच साल पहले, अभी अगर फाइव है, पाँच साल पहले एक्स माइनस, अभी एक्स है तो पाँच साल पहले एक्स माइनस फाइव। ऐसे ही सोनू की एज कितनी होगी? सोनू की एज अभी जो प्रेजेंट एज है उसमें से मैं क्या कर लूँ, फाइव माइनस कर लूँ। ये पाँच साल पहले की उम्र है दोनों की। तो उसने क्या कहा, उसने ये कहा according to the question, question में कहा गया है कि पाँच साल पहले इन दोनों की एज के बीच में क्या रिलेशन है। नूरी की एज जो भी है वो सोनू की एज की थ्री टाइम्स है, तो किसकी बड़ी होगी? नूरी की। तो पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ नूरी की एज एक्स माइनस फाइव, ये किसकी एज है पाँच साल पहले? नूरी की। ये कितनी है? थ्री टाइम्स। किसकी थ्री टाइम्स? सोनू की। ये रही सोनू की एज, ये रही नूरी की एज। अब मुझे ये समझना है कि जो मल्टीप्लाई, इतना तो मुझे समझ में आता है कि थ्राइस कह रहा है, इसका मतलब मुझे थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा दोनों में से किसी एक को। अब ये समझना है कि थ्री से मैं मल्टीप्लाई किसे करूं, तो मुझे ये देखना है कि दोनों में से बड़ा कौन है। Noori was thrice as old as Sonu. Noori Sonu से थ्री टाइम्स ज्यादा थी, उसकी उम्र उसकी तीन गुनी थी। इसका मतलब नूरी की एज ये है, तो नूरी क्या है? बड़ी है। अब अगर ये बड़ी है, अगर आप इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दोगे और बड़ी हो जाएगी। यहाँ पे इक्वल का साइन क्या रिप्रेजेंट करता है? इक्वल का साइन रिप्रेजेंट करता है सोन, जो नूरी है और सोनू की उम्र क्या है? इक्वल है। कब इक्वल है? नॉर्मल कंडीशन में तो इक्वल हो नहीं सकती, क्योंकि ये भी नूरी की एज है, ये सोनू की एज है, दोनों इक्वल नहीं हो सकती। कब इक्वल है? जब नूरी की एज और सोनू की एज क्या है? थ्री टाइम्स है, यानी सोनू बेचारा छोटा है और नूरी क्या है? बड़ी है। तो सोनू को मुझे क्या करना पड़ेगा? कुछ देना पड़ेगा। कितना दूंगा मैं? थ्री टाइम्स, क्योंकि मुझे बोला गया है। तो सोनू ऑलरेडी छोटा है, उसको अगर आप कुछ दोगे तब जाके वो बेचारा किसके बराबर होगा? नूरी के बराबर। तो आपने सोनू की उम्र में थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई किया, तब जाके वो नूरी के बराबर बना। यहाँ पे समझना है ये ऑलरेडी नूरी बड़ी है, अगर आप नूरी को फिर से मल्टीप्लाई कर दोगे थ्री के थ्री से तो वो सोनू से और बड़ी हो जाएगी, तो वो इक्वल का साइन सेटिस्फाई नहीं करेगा इक्वेशन को। तो आपको ये समझना है नूरी अगर बड़ी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सोनू को कुछ देना पड़ेगा ताकि वो नूरी के इक्वल आ सके। तो पहली कंडीशन यहां से आती है, इसको हम इक्वेशन में कन्वर्ट कर देते हैं, इसे ओपन करते हैं, ये हो जाएगा x minus five is equal to three से मल्टीप्लाई करेंगे three y minus three five जा फिफ्टीन। एक्स और वाई एक, एक तरफ कर लेते हैं, नंबर्स दूसरी साइड कर लेते हैं। इसको कन्वर्ट करके आएगा एक्स थ्री वाई, इधर आके माइनस थ्री वाई, इक्वल की जगह इक्वल, ऑलरेडी वहां माइनस फिफ्टीन था और ये माइनस फाइव उधर जाके प्लस फाइव में कन्वर्ट हो गया, जिसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो रिजल्ट बनेगा एक्स माइनस थ्री वाई, बड़े नंबर का साइन आएगा रिजल्ट में और सब्ट्रैक्शन हो जाएगा, फिफ्टीन में से फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे टेन, यानी माइनस टेन। तो इसको इक्वेशन वन कह देता हूं। पहले क्वेश्चन में जो कंडीशन दी हुई है उसके अकॉर्डिंग ये इक्वेशन जनरेट होती है। अब सेकेंड इक्वेशन में सेकंड कंडीशन क्या दी हुई है क्वेश्चन में? क्वेश्चन में एक सेकंड कंडीशन है कि आज से दस साल बाद, टेन ईयर्स लेटर, आज से दस साल बाद नूरी की उम्र क्या होगी? Twice as old as Sonu. Noori की उम्र सोनू की दोगुनी होगी। तो मुझे समझ में आना चाहिए मैं टू से कहाँ मल्टीप्लाई करूंगा। सोनू छोटा है, नूरी बड़ी है, तो सोनू को कुछ देना पड़ेगा। कितना टाइम्स देना पड़ेगा? Two times. Again according to the question क्या लिखा जा सकता है? ये रही नूरी की एज। नूरी की एज अब ये समझना है कि कब की बात हो रही है। नूरी की एज आज से दस साल बाद, ये नूरी की प्रेजेंट एज है, तो आज से दस साल बाद कितनी होगी? प्लस टेन। ये नूरी की आज से दस साल बाद होगी ना, अभी जितनी है उससे टेन ईयर बाद क्या होगी? एक्स्ट्रा हो जाएगी। तो मैं क्या करूंगा? ऐड करूंगा। ऐसे ही सोनू की कितनी होगी? सोनू की होगी वाई प्लस टेन। ये तो दस साल बाद की उम्र है, लेकिन हो क्या रहा है? कंडीशन ये है कि जो नूरी की उम्र है वो सोनू की उम्र से कितनी है? टू टाइम्स है। तो सोनू की उम्र पहले से कम है, तो टू से मल्टीप्लाई करूंगा तब जाके वो नूरी के इक्वल आएगा। ये है मेरी सेकंड कंडीशन। सेकंड कंडीशन को सॉल्व करते हैं और उससे सेकंड इक्वेशन जनरेट करते हैं। X plus ten is equal to two से मल्टीप्लाई करेंगे two y plus twenty. Again मैं क्या करता हूँ, सारे वेरिएबल्स एक तरफ, यानी इधर आ जाएगा x प्लस टू वाई, इधर आके बन जाएगा माइनस टू वाई, इक्वल की जगह इक्वल, यहाँ ऑलरेडी ट्वेंटी था, ये प्लस टेन इधर आके कन्वर्ट हो जाएगा माइनस टेन में, जिसको मैं सॉल्व करूंगा तो मुझे रिजल्ट मिलेगा x minus two y equal to twenty में से टेन माइनस करेंगे, आएगा रिजल्ट टेन। इसको मैं कह लेता हूँ इक्वेशन सेकेंड। अब मुझे क्या करना है, इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड को सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है, ताकि मैं नूरी और सोनू की प्रेजेंट एज निकाल सकूं। तो मुझे क्या दिख रहा है सीधे सीधे, और मुझे किसका इस्तेमाल करना है, एलिमिनेशन मेथड का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे भी एक्स है, दोनों के साइन भी सेम है, ठीक है। अगर साइन सेम होते हैं तो मुझे क्या करना पड़ता है, इनको सब्ट्रैक्ट करना पड़ता है। तो इक्वेशन वन में से इक्वेशन टू को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। Subtracting equation one from equation two, equation one को इक्वेशन टू में से सब्ट्रैक्ट करने पे, तो ये रहा इक्वेशन वन का राइट हैंड पार्ट, या फिर इसको ऐसे लिख लेते हैं। कहाँ क्या कर रहा हूं मैं, सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं फर्स्ट को सेकंड से, तो ये रही second equation equal to ten, ये रही first equation x minus three y equal to minus ten. इनको क्या कर रहा हूं, सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं।
सब्ट्रैक्ट करने पे मुझे रिजल्ट क्या मिलेगा, ये बन जाएगा नेगेटिव और ये बन जाएगा नेगेटिव नेगेटिव प्लस, ऐसे ये भी बन जाएगा प्लस। तो होगा क्या, ये प्लस एक्स है, ये माइनस एक्स है, कैंसिल आउट, और ये माइनस टू वाई है और ये प्लस थ्री वाई है, तो थ्री वाई में से टू वाई माइनस हो रहा है, तो रिजल्ट आएगा वाई। वाई की वैल्यू क्या कितनी मिलेगी मुझे, वाई इक्वल टू हो जाएगा, ये भी प्लस टेन है, ये भी प्लस टेन है, इसका मतलब ये बनेगा ट्वेंटी। तो वाई की वैल्यू मेरे पास आई ट्वेंटी। अब मुझे ढूंढनी है वाई एक्स की वैल्यू। तो वाई किसकी उम्र थी, वाई मानी थी मैंने एज सोनू की, तो सोनू की प्रेजेंट एज, क्योंकि ये क्या है प्रेजेंट एज है, तो सोनू की प्रेजेंट एज है ट्वेंटी। ऐसे ही मैं इस वैल्यू को किसी भी इक्वेशन में पुट कर लेता हूं। Putting y equal to twenty किसी भी इक्वेशन पे रख लेते हैं, पहले इक्वेशन पे रख लेते हैं in equation first. First equation क्या थी, फर्स्ट इक्वेशन थी x minus three y is equal to minus ten. तो वाई की वैल्यू आई थी ट्वेंटी, x minus three, Y की जगह रख दिया मैंने twenty equal to minus ten. X twenty और थ्री मल्टीप्लाई होंगे, बनेगा minus sixty is equal to minus ten. X equal to कितना बनेगा, माइनस टेन ऑलरेडी इधर पे है और यहाँ पे माइनस सिक्सटी है, तो माइनस सिक्सटी इक्वल की दूसरी साइड जाके बन जाएगा प्लस सिक्सटी। तो मैं इसको लिख देता हूँ plus sixty, minus ten already था, तो रिजल्ट आया ये एक्स इक्वल टू बन जाएगा सीधे सीधे सिक्सटी में से टेन माइनस करेंगे, रिजल्ट बनेगा फिफ्टी। तो फिफ्टी एज किसकी थी, फिफ्टी मानी थी मैंने नूरी की, और वाई किसकी एज थी, वाई थी सोनू की। तो नूरी की प्रेजेंट एज है फिफ्टी ईयर्स और सोनू की प्रेजेंट एज है ट्वेंटी ईयर्स। तो मेरा रिजल्ट बन जाएगा सीधे Noori's present age is fifty years and Sonu's present age is कितना, ट्वेंटी इयर्स। उम्मीद करता हूं आपको ये सॉल्यूशन पसंद आएगा। उम्मीद करता हूं आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। Thank you and have a nice day.